आज की इस वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों password protected pdf file के बारे में। जो password protected pdf file होता है, जैसे कि आप जब online Aadhaar card, PAN card download करते हैं तो उसमें पासवर्ड लगा रहता है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे पासवर्ड को रिमूव करेंगे बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
पासवर्ड को रिमूव करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे chrome browser का, और जिस भी pdf file का आपको password remove करना है वो आपके पास होना चाहिए, और सबसे पहले आपको उस pdf का पासवर्ड पहले से पता होना चाहिए। मेरे पास password protected pdf file है जिसका आज हम password remove करके दिखाएंगे। जब आप इस pdf को आप ओपन करेंगे तो आपसे पासवर्ड मांगेगा और उस पासवर्ड को एंटर कर देने के बाद आपका pdf file open हो जाता है। लेकिन हम आप आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप बिना पासवर्ड एंटर किए आपका pdf file open हो जाता है। सबसे पहले आपको chrome browser क्या करना है कि इसके लिए आपको ओपन कर लेना है। chrome browser के ओपन करने के बाद आप इस pdf file पे प्रेस करेंगे और ड्रैग करके chrome browser में इसको पेस्ट कर देंगे, कॉपी कर देंगे, या इसको सिंपली क्या करेंगे, chrome browser में इसको छोड़ देंगे। इसके बाद आपसे पासवर्ड मांगेगा, आप उस पासवर्ड को यहाँ पे एंटर कर देंगे। इंटर करने के बाद आपका pdf file जो है जिसमें पासवर्ड लगा हुआ है आपके chrome browser में ओपन हो जाता है। इसके बाद आप देखेंगे कि राइट कॉर्नर में एक ऊपर में प्रिंट का ऑप्शन दिख रहा है, आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप चेक करेंगे कि सेव एज pdf आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है। अगर आपको यहाँ पे सेव एज pdf का ऑप्शन दिख रहा है तो इसको छोड़ देंगे, अगर नहीं दिख रहा है तो इस पर आप क्लिक करके सेव एज pdf यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप सेव कर लेंगे। आप इसे कहीं भी सेव कर सकते हैं, लेकिन हम वहीं पे सेव करेंगे जहाँ पे मेरा पासवर्ड लगा हुआ pdf file है। इसको हम वहीं पे क्या करेंगे, आपको सेव कर देंगे। इसके बाद जब आप इस pdf file को दोबारा जब ओपन कीजिएगा तो आपसे बिना पासवर्ड मांगे आपका pdf file यहाँ से ओपन हो जाता है। तो इस तरीके से आप किसी भी pdf file में लगे पासवर्ड को आप रिमूव कर सकते हैं chrome browser की मदद से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न है, कोई सवाल है तो आप हमसे कमेंट्स में सवाल पूछ सकते हैं।